यदि कोई व्यक्ति अपने जीवन को सुखी और स्वर्ग के समान बनाना चाहता है तो वह व्यक्ति पंचमुखी हनुमान कवच का पाठ करना शुरू कर दे। यदि आप पंचमुखी हनुमान कवच का हर रोज एक बार पाठ करते हैं तो आपके सारे शत्रु नष्ट हो जाते हैं। यदि आप अपने शत्रुओं का जड़ से सफाया करना चाहते हैं तो हर रोज दो बार पाठ करें। और जो भक्त हर रोज प्रतिदिन तीन बार पाठ करता है, वह व्यक्ति जीवन में सभी प्रकार की संपत्ति प्राप्त कर लेता है, धन, दौलत, जायदाद। जो भक्त चार बार पाठ करेगा हर रोज प्रतिदिन, वह सारे लोगों पर राज करेगा, जैसे नेता लोग राज करते हैं आम जनता पर। पांच बार हर रोज पाठ करने से सारे रोगों का नाश हो जाता है, आपके शरीर निरोगी हो जाएगा, आपको कोई रोग नहीं सताएगा। जो व्यक्ति छह बार हर रोज इसे पढ़ता है, वह सभी देवताओं को प्रसन्न कर अपने वंश में कर लेता है और अपनी इच्छाओं के अनुसार उनसे काम करवा सकता है। जो सात बार पाठ करता है उसकी सारी कामनाएं सिद्ध होती है। जिस भी चीज की कामना अपने मन में करेगा वह पूरी हो जाएगी। जो आठ बार हर रोज इस कवच का पाठ करता है उसे सारे सौभाग्य प्राप्त हो जाते हैं। जो नौ बार हर रोज प्रतिदिन पाठ करता है उसे सारे ऐश्वर्य जैसे गाड़ी, बंगला यह सब प्राप्त हो जाती है। जो साधक हर रोज दस बार पाठ करता है उसे त्रिलोक का ज्ञान हो जाता है। ग्यारह बार पाठ करने से सारी सिद्धियां प्राप्त हो जाती है। सिद्धियां जो बड़े बड़े महात्माओं के पास होती है, भविष्य देखने की सिद्धियां। और यदि मन ही मन इस कवच का स्मरण करेंगे तो लक्ष्मी आपकी ओर आकर्षित होती चली जाएगी, पैसों की समस्या समाप्त होगी, रुका हुआ काम धंधा स्टार्ट हो जाएगा। जो व्यापार में लगातार लंबे समय से घाटा चला आ रहा है वह दूर हो जाएगा, बेरोजगारी से मुक्ति, रोगों से मुक्ति मिल जाएगी। हनुमान कवच पढ़ते समय या फिर जितने समय तक आपने कवच पढ़ने का संकल्प लिया है, जैसे एक महीना, दो महीना, तीन महीना, तो उस दौरान आप अंडा, मछली जैसी मांसाहारी भोजन नहीं करें, शराब नहीं पिए, ब्रह्मचर्य का पालन करें, किसी की चुगली बुराई नहीं करें, हर रोज नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहने। आपको अपना तन और मन दोनों पवित्र रखना होगा। यदि घर में किसी की मृत्यु या जन्म हुआ हो तो उस दौरान पंचमुखी हनुमान कवच की पूजा नहीं करें।